जैसे हर ताले की एक चाबी होती है वैसे ही हर प्रॉब्लम का एक सलुशन भी होता है चाबी लगाने से ताला खुल जाता है लेकिन प्रॉब्लम का सलुशन इतनी आसानी से नहीं मिलता क्यों यह मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में इस वीडियो में Albert Einstein के 5 ऐसे कोट आप अपना कर आप अपनी जिन्दगी में बदलाव महसूस कर सकते हैं तो पहला कोट Albert Einstein साब कहते हैं We cannot solve our problems with the same thinking we used when we created them यानि कि जब हमने problem create की थी जिस thinking से हमने problem create की थी उसी thinking से हम उसका solution नहीं निकाल सकते हैं solution निकालने के लिए हमें अपने mindset को change करना पड़ेगा अपनी thinking को change करना पड़ेगा तभी उस problem का solution निकल सकता है ऐसा Albert Einstein साब कहते हैं उसके बाद उनका दूसरा कोट है The true sign of intelligence is not knowledge but imagination imagination करना सीखो मेरे भाई imagination करना सीखो imagination करोगे तो आप बहुत बड़े बड़े काम कर सकते हो knowledge आपकी सोच को आपकी thinking को बान देती है सिमित कर देती है लेकिन imagination जो है वो आपकी सोच को बड़ा करता है आपकी सोच को एक बहुत बड़े level पर ले जाता है तो imagination करना सीखो Albert Einstein ने इसी quote में एक बात और कही थी कि logic will take you from A to B imagination will take you everywhere imagination आपको हर जगे ले जाएगा logic और knowledge आपको A से B की तरफ लेके जाएगे बस तो इसलिए imagination करना सीखो imagine करोगे तो दुनिया बदद सकते हो और दुनिया में जितने भी बड़े बड़े विश्कार हुए है वो सारे imagination के बल पे हुए है आगे चलते है whoever is careless with the truth in small matters cannot be trusted with important matters भरोसे की बात कर रहा है भाई साथ जो व्यक्ति छोटे छोटे मामलों में भरोसा करने लायक नहीं है सच नहीं बोलता है वो इंसान बड़े मामलों में भी भरोसे के लायक नहीं होता है इसलिए जब भी आप भरोसा करे तो एक ऐसे व्यक्ति पे करे जो छोटे छोटे मामलों में भी भरोसा करने लायक है तभी वो बड़े मामलों में आपको भरोसे पे खरा उतरेगा ऐसा Albert Einstein साब कहते है आगे चलते हैं The important thing is not to stop questioning curiosity has its reason for existence question पूछने से डरना नहीं है भाई चाहे teacher को पसंद आए या ना आए teacher को वैसे भी questions पसंद आते नहीं है लेकिन आपको question पूछने से रुकना नहीं है अपनी जिग्यासा को शांत नहीं करना है आप उसको और ज़ादा बढ़ाना है मतलब जिग्यासा को शांत करने के लिए question पूछना है आपको और question पूछने से डरना नहीं है चाहे teacher को पसंद हो या ना पसंद हो आपको question पूछना चाहिए क्योंकि curiosity भगवान ने दिये हमें और उसे शांत करने के लिए question तो दिमाग में आएंगे तो question पूछने से आपको डरने का नहीं है question जरूर पूछने है आगे चलते है Anyone who has never made a mistake has never tried anything new कितनी सुंदर बात वो कहते है वो कहते है कि अगर किसी इंसान ने कोई गलती नहीं की तो उसने कुछ सीखा ही नहीं है उसे कुछ नया try ही नहीं किया है तो try करेंगे तो गलतियां तो होगी तो कोई भी गलती कर सकता है कैसे भी गलती कर सकता है गलतियों से हमें सीख के आगे बढ़ना चाहिए और हमें नएने experiment करने चाहिए उससे गलतियां तो होगी लेकिन हम बहुत कुछ नया सीख पाएंगे तो दोस्तों यह थे Albert Einstein के 5 quotes तो मैंने आपको समझाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, टमेंट कीजिए और अगर चैनल पे नए है तो सबस्क्राइब कर लीजिए थेंक्यू